कि आ चलिए देखिए आपके सामने यहाँ पर पहला कोश्चान आचुगा है और सभी लोग इसका जबाब देंगे और अपने मन में सोच लेंगे कि इसका आंसर क्या होगा अलाकि इस प्रकार वाला कोस्टन पिछले वाले भाग में भी आया था तो यह कोस्टन यदि आपको इंग्लिज अच्छे से आती है तब तो आसान है नहीं तो यह टफ लग सकता है क्योंकि यहां पर लगाया है न पोस्चन का आंसर का तरीका वह, नंबर के हिसाब से नहीं है जैसे इसके नंबर के हिसाब से नहीं है बलकि कि अरफ़ के अधार पर दिया गया है जैसे यहां पर लिखा है bleak bleak मतलब क्या होता है एक तरीकी से बे-रंग या फिर बे-रंग के अलवाया कर सकते हैं खुला हुआ ठीक है ? छृफपा करने वाला या फिर रहम दिल तो उस प्रकार से इसका उल्टा क्या आएगा जो की कञटोर दिल का ओ ठीक है इस प्रकार से तो इसका सही जवाब यहाँ पर यह चे आर्यस हो जाएगा ठीक है तो इसका बहुत सारे लोग नहीं दे पाया होंगे जवाब बाकि अन्य आने वाला कोश्चन आपको आसान ही मिलने वाला है आप जवाब बताईएगा ठीक है जैसे दूसरा कोश्चन आ गया पताईए इसमें कौन सा जवाब सही होगा है वीडियो लंबा बने जाता है क्योंकि प्रैक्टिसेट में टोटल चालिस कोश्चन है इसलिए थोड़ा हम लोग तिव्रगती से चलेंगे इसमें कहा रहा है उस सम्में उससे संबंदित नहीं है नीचे दिया गया है एक दो तीन चार पांच सब्द इ इंजिनियर मतलब इंजिनियर अभियंता पुलिस और अकाउंटेंट बताइए इसमें क्या अलग है क्या संबंदित नहीं है उमिद है आपने सोच लिया होगा इसका जबाब देखिए एक प्रकार का ब्योसाइए ठीक है ब्यापार ब्योसाइए इंजिनिरिंग भी है आपसन नंबर भी इसका सही जवाब हो जाएगा जितने लोगों ने आपसन नंबर भी चुनाए बढ़ाई हो सभी का अंसर यहां पर एदम सही है बताइएगा अगला सवाल और यह सवाल का जवाब आप सभी लोग देंगे इसमें क्या कहा गया है इस प्रकार से कोश्चन हम करते है प्लस को गुड़े से प्रदरसीद करता है माइनस प्लस को करता है और मतलब भाग मतलब माइनस तो ग्याद किजी है यहीं पर हमδेते हैं चार् प्लस मतलब क्या है गुड़ा तो यहां पर गुड़े लगाएंगे फिर माइनस अब फिर माइनस किसको प्रदस्रीद करता है प्लस को नव लिग देंगे और मल्टिप्ला यानि कि गुड़ा किसको प्रदस्रीद करता है भागे को यहां पर तीन लिग देंगे और यहां पर ग्यारे ग्यारम ऐच्छाजा पांच आपसम नमबर यहां पर ए तो तीसरे का सभाब क्या हो जाएगा आपसम नमबर ए पांच पांच सही हो जाएगा बढ़ते हैं लोग गोष्षन खेन अगली संख्या घ्याद करना इसमें अगला संख्या 2 3 5 63 तो एगे का संख्या इसमें आएगा बता हिए इसमें क्या किया है अगयर आप गुड़े करेंगे मुझे तो क्या जाएगे तुम आजयाए तीन जाएगा यहां पर गुड़े क्या करेंगे दो माइनस एक कर देंगे ठीक है अब फिर इधार आया पांस त्याइन पंदर है यानि कि हर एक बार में एक संख्या बढ़ करके गुड़ा हो रहा है और माइनस प्लस हो रहा है तो यहां पर गुड़े तीन माइनस प्लस वन ठीक है अब फि अब बताईए पांचवा का क्या सही होगा पांचवा में क्या करना है इसमें खाली अस्थान को भरना है तो इस प्रकार से आपको विभाजित कर देना है ऐसा अधिकतर सवालों में होता है लेकिन किसी किसी में नहीं होता है जैसे एक दूर तीन चार पांच छे साथ आट नव दर्श ग्यारा बाया तेरह चवदर पंद्रह शूरह सत्रह ठारह उन्निस विस आप चाचार पांच पांच का बना सकते है है तो इसमें बना कर देखते हैं हम लोग क्या होगा ए बी ए बी ठीक है एक बाद बी आया है फिर ए देखिए इसमें कितना है ए गधी थाली अस्थान डि ए बी ए ऑन ए खली अस्थान वे फिर ए बी ययान ए खलीक है ठीक है अगर हम यहां पर भर देंगे A B A D क्योंकि यहां पर देखेंगे A B A B A D आ रहा है ठीक है और यहां पर भी आ रहा है तो उस हिसाब से A B A D यहां पर तो बन रहा है और A B A D यहां पर भी बन रहा है लेकिन यन बीच में आ आ करके काम गब्रा रहा है तो यन्हां को हम लोग क्या करते हैं अलग ही कर देते हैं A, B, A, D ठीक हैं और फिरBB अ तो यहाँ पर साफ हो गया ठीक हैं तो देखे B, A, D फीर यहां पर यहनने को क्या कर दे रहा है अलग कर दे रहा है फिर क्या हो जायगा A, B, इस प्रकार से क्या क्या आएगा? A आएगा, YN आएगा, D आएगा, A आएगा और A आएगा यानि कि A, YN, D, A, A A अफसन नमबर यहां पर B तो सही हो जायगा, ठीक है? चार अंक ले रहा है फिर उसके बाद यन्य ए बी ए डी फिर यन्य फिर ए बी ए डी फिर यन्य फिर ए बी ठीक है तो इस प्रकार से यह वाला सवाल का जबाब आपसन नमबर पास में का बी सही हो जाएगा ठीक है छटमा स्वाल हम लोग देखते हैं और यह तो देखने में आसान लग रहा है बाकी हल करते हैं देखें इसमें क्या करा है निम्न लिखित अक्षर स्रिंखला में लुप्त अक्षर की पहचान करना है तो इसका नंबर लिख देखते हैं कि यह कौन से नंबर प्याता है इग्रहमे नमबर प्लस चार यहां पर हो रहा है तो 19 प्लस चार उगत क्या जाएगा यहां पर 23 आज 23 किसका होता है तो डबलू का होता है 23 आपसल नमबर यहां पर छेटमी का बी सही जवाब हो जाएगा नेफ्स सवाल आता है आपके सामने यहां पर कहरा है कि अगली संख्या की पाचान कर यह पाचान कर यह आप सभी लो और देखिए आने वाला वीडियो जैसे यूपी पुलिस में कई सवाल ऐसे पुछे गये तो बहुत लंबे लंबे सवाल थे और एक ही सवाल में चार- यहां नहीं देना ऑः उसको वह जलद Нवाले हैं देखिए चानव की पिर क्या हूँ और सव सवाइब सवाथ और से एक सवाइब यानले कि चार चार रंग बढ़ रहा है चार आट बारह क्या बढ़ गया है सोला चार आठ बार सोला तो यहां पर कितना बढ़ेगा प्लस बीस होगा प्लस बीस जब करेंगे तो 136 रचियालिस 156 आपसर नमबर भी सही हो जाएगा तो दोस्तों यहां पर हम बात करेंगे यूपी पुलिस कांस्टेबल भरती 2024 के बेस्ट बुक के बारे में जो की आप बुक की एक जलक यहां पर देख सकते हैं ठीक है और तो और जो पेपर हुआ है इसका नीचे आपको डिटेल सलूसन भी मिलने वाला है तो आप यहां से अपनी तयारी को और अधिक मजबूत बना सकते हैं इसके अलावा हम बात करें तो उसके साथ यहां पर आपको इस इस बुक का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है आप वहां से ले सकते हैं या फिर अपने नमीन तब आपके नजदी की पूष्टक मार्केट से भी जा करके ले सकते हैं अगला आपके सामने आता है और देखिए यह वाला सवाल भी यूपी पुलिस में हर एक सिप्ट में दो कोश्चन दो से तीन कोश्चन पूछा गया था इसमें क्या पचानना है जैसे जो दिया है यदि दूर दूर है तो आप इसको अपने सुविदा किसाब से लिख सकते ह है यह डवली लिखेन क मैं अधनी इन फूर मुद्थ क्या दे दिया है इसको क्या लिखते हैं हाउ आइऊ इसको क्या लिखेंगे हो हाओ आर यूदिकैंनिश अब इसके बाद दिए है नी नी लिखा है ? फिर क्या बोला तो तो देखें नी नी अब इधर दो कामन बताएए क्या है आर भी यू भी है तो आरे ले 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 लेते हैं फिर तीन का दिया है यू यू यहां पर कामन हो जाएगा वेयर का के सामने क्या बचा है से बचाहें तो से इसका सही जवाब आफसर नमबर एगा आपकि क्या जवाब क्या हो जेगा आपसन लमबर एव इसी प्रकार से नमब् आ Amaan कोश्चन भी उस इसी प्रकार से ठीक है तो इसको भी करा देते हैं बाकि ऐसा आगे स्वाला आएगा तो उसको हम छोड़ देंगे देखिए बताइए इसमें क्या सही जवाब होगा देखिए को क्या कर रहे है इट टेश्टी फूड को जो वा नू लिख रहा है देएटश्टी इंडियन डिस्क पी यचके नू लिख रहा है ठीक है और इट स्पाइसी डिस्क ओकि वा रह रहा है और पूछ रहा है कि फूड का क्या होगा तो चल यह पचानते हैं फूड कहां पर है फूड देखिए पहले वाले में है अब इट टेस्टी दोनों को भीड़ा देना है और जो बचे फूड के सामने वाला यही इसका उत्तर हुजाएगा तो देखिए तेस्टी यहां पर भी क कामन है अब इसी दोनों लाइन में देखिए कि इस वाले इससे में क्या क्या कामन है तो देखिए यहां पर नू दिख रहा है यहां पर भी कामन नू यहां पर भी कामन तो नू नू को हम लोग पकड़ दिये अब आता है देखिए किसका निकालना है हम लोग को फूड का न मिलेगा वा कॉइब पूछा है how should be 논शा नंबर जो आपसão नंभर जो आती को नंबर क्या आपसन नंबर एइस ही प्रकार से देखें बस बदल दिया है सब्थ को आप लोग करेंगे और अंप्र बताएंगे और यहां पर भी बरहमा देखेंगे तो बरहों एकदम सेम ही है तो इसका भी आप सब्सक्राइब को बताना है अब ने इस प्रकार से सवाल आए तो आपको दिशाओं का ग्यान होना चाहिए उपर मतलब उत्तर होता है नीची मतलब होता है दक्षे आपके दाहिने हाथ और पूर्व द पाहले आपके आपके शाम काहरें इसको पूर्व दिशाओं कीयार है हम लोग कीतना चला देंगे शाय किलो मिटर पूर्व दिशा confirm और पूर्व दिशा में शल्तूमिटाहे उपके पूर्व दिशाल चला देंगे अनो, कि और आफिल्म धिम्याओं ृशर है ? छ नहीं आप देखे इसको पैसे निकालेंगे तो यहां पर पायथा गोरस प्रमेय अलग जाएगा माली जिसको ए माण रहे हैं इसको सी मान रहे हैं तो ए सी निकालने का फ़र्मुला क्या होता है इसका स्कॉायर करतेंगे इसका स्कॉायर करतेंगे कार्डी में च्छाय का स्कॉायर 36 हो जाएगा आठ का स्कॉायर 64 हो जाएगा ठीक है तो AC का वैलू कितना जाएगा 36 सब करड़ी अटाएंगे तो दस आपसन नंबर क्या हो जाएगा दस कितना दूर है आरंबिक विंदू से दस किलो मीटर दूर है एक तेरह में का आपसन नंबर भी सही हो गया यहाउर लेकिन इसको भी हम लगाते हैं आर्या कें इसको उपर क्यों चलते फिर बार किलो मिटर पूर्वक्योर चलता है अब बारे किलो मीटर हम लोग इसको पूर्वक्योर चला दिये तो यहां पर बारा किलो मीटर चल गया और दाएं मुडा पर दाय बोड़ा और कुटनय चला यहां कि यहां पहुँजड की यहां तो नीशे की और कितना चल दिया 12 किलोमीटर तो कह रहा है वह आरंबिक बिंदू से कितना दूर है फिर तो वहीं आके 12 किलोमीटर चलाए तो कितना दूर हो जाएगा 12 कितना किलोमीटर आरंबिक बिंदू से हो गया दक्षिर की और यहां पर पंद्रह किलोमेटर चला है तो आरब मिंग बिंगु से कितना दूर हो गया पंद्रह किलोमेटर तो चैनल दामे का सही जवाब कि आपके अप्सन नंबर यहां पर दी ठीक है चलिए नेस्ट कोशन पढ़ते हैं हम लोग का समें रहं कि पंद्रहओं सेम हि है वही व ernा आ और सॉलहों भी ऐसा इसे सवाल यह सब क्या करना है फ्क Ladies Othericia करना है थीक है दो सवाल ऐसे ही सेम है तो इसको लगाना है ऑक इक कोशन और ऐसा ही ही आगिया है जा इसको भी हम अब लोब हर कर लेतो है मागी जो दो चोड़े आपको लगाना है अ है कहा रहा है एक ब्लीकर्टी बारा किल premiटर पस्छिम क्यों चलता है तो ब्लीकर्टी यहीं पांच किलों मीटर चलता है फिर वह पांच किलों मीटर आरंबिक बिंदु की ओर चलता है देखिए यहां पर यह सवाल थोड़ा बढ़िया है अब देखें बार इधर चला है इसको मिटाते हैं फिर से लिखते हैं देखिए क्या कहा है उत्तर की पस्चिन की और कितना चलता है बारे किलोमेटर चलता है ठीक है और इसके बाद दाएं मुर्ता है और पांच किलोमेटर चलता है तो पांच किलोमेटर हम्रुप चला दिये अब कह रहा है फिर वह पांच किलोमेटर आरंबिक बिंदु की और चल यानि कि यहां चलता है यहां चलता है तो इसका मतलब आप ऐसे तो ले जा नहीं सकते नीचे भी नहीं ले जा सकते हैं क्या लाना है हम लोग को विकार्ड वत लाना है यानि कि विकार्ड साइड लाना है पांच किलोमेटर हम लोग बना करके पांच किलोमेटर चला देते हैं और अपने गंतवे अस्थान तक पहुच चुका है अब आरंभिक बिंद उसे कितनी दूरी है दूरी निकालने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा आपको यहां पर देख रहा होगा पाइथागोरस का प्रमिया लगेगा ठीक है तो चली हम लोग निकाल लेते हैं इसको पह आरह का स्क्वायर फ्लस मांच का स्कॉयर 12 में पर है एकसो चोलालीष पास्व पचीष तेरह एकसो नद तर तो एसी बिवराबर क्या हो जाएगा तेरह जाएगा यानि कि इस पूरे का लंबाई क्या है ते रह और पांच किलो मिटर चल चुका है तो बचा कीतरा 8 किलो मिट करना बचा तो क्या हो जाएगा कितनी दूरी पर है अरंभिक बिंदु से आठ किलो मीटर की दूरी पर है आपसे नंबर यहां पर डी सही हो जायेगा 17 का ठीक है अब हम लोग आते हैं अगला कोश्चन पर अगला कोश्चन आ गया रक्त संबंध से यानि कि बलड रिलेशन से देखिए यहां पर क्या कर रहा है और दो से तीन सवाल आपको बलड रिलेशन के भी मिलते हैं कि अग्या के एकलोती बेटी है जिसकी पत्नी यस जिसकी जब लगता है उसका मतलब एकजम जो लिटेस्ट लाश्ट में आया है उसके यह जिसकी लगता है और P यस का दमाद है तो P की बेटी टी का यस से क्या संबंद है तो देखिए चलिए बनाते हैं क्यू आर की इकलावती बेटी है क्या का रहा है क्यू जो है आर की इकलावती बेटी है तो माली जी यहां आर हो गया क्यू इसकी क्या है इकलावती बेटी है इकलावती बेटी के लिए हम लोग माइनस कची न लगाते हैं Q, R की इकलावती बेटी है, जिसकी पत्नी यस है, जिसकी लगाया है, तो किसके लिए, प्रयोग होगा R के लिए, तो R यहाँ पर आएगा, और इसकी पत्नी क्या बना दिया, जब पत्नी होता है, तो हम लोग बराबर कैसी ने लगाते हैं, पत्नी है, यानि कि यह फिमेल है, माइनस, और तब यह इसका पती मेल होगा, तो प्लस होगया, ठीक है, अब कहरा है, P, यस का दामाद है, P क्या है, P, यस का दामाद है, तो यानि कि P यहाँ पर रहेगा, तब यस का दामाद हुगा, यह चलना ही रहा है, ठीक है, दामाद को हम लोग पलस बना दिया, क्योंकि कहा है, P, यस का दामाद है, अब कहरा है, P की बेटी, T, P की बेटी, बेटी मतलम नीचे, T, P की बेटी T का यस से क्या संबंद है यानि कि इसका इससे क्या संबंद है तो यानि क्या हुगा है इसके लड़की का लड़की यानि कि इसके बेटी की बेटी क्या हो गई писi grand pretending का यह से यहनि कि कौन है तो क्या है रेकर इसको द्हां से दिखना यहाद टी का यह से यानि कि की कौन है तो क्या हो जाएगी ग्रेंड रभाड़ क्या हो जाएंगीत्स तो सही जबाब क्या हो जाएगा आपसर नमबर भी एगला और यह आभी कुछ ही प्रकार से हैं कि यह करा रहा है कि पी क्यू और प्र की माता है क्या है यहाँ पर आप आर इसका भाई या बहान कुछ भी हो सकता है अब जो माता है तो माता मतलब माइनस सिमिल है पी क्यूंकि पी क्यूं और आर की माता हो गई कर रहा है आर येस और टी का पिता है आर क्या है येस और टी का पिता है पिता है मतलब प्लस आ येस और आज इसमें क्लियर नहीं है कि कौन बेटी है कौन बेटा है और कर रहा है पी का टी से क्या संबंद है यानि कि पी क का टी से क्या सम्बंद है पी क्या है इसका बेटा है और बेटे का बेटी होगी या बेटी बेटा होगी इसका क्या मतलब हो गया पी, क्यू और आर की माता है, पी, क्यू और आर की माता होगी, आर यस और टी का पिता है, ठीक है, पी का टी से क्या संबंद है, तो पी इसका क्या लगेगा, क्या लगेगा, क्या लगेगा, पी का टी से क्या संबंद है, यानि कि इसके पिता की माता, यानि कि ग्रेंड मदर, आफ्सन candle यहाँ पर dear dhabi नदी लगेगी क्यांकि लड़का या फिर लड़की कोई हे वह बार तो यहां पर क्या होगा है थे यहां पर पूंजैरा कि A, C की मा है और E की ग्रेंड मदर है, A क्या है, C की मा है, तो A को हम लोग क्या बना देंगे, C की मा और E की ग्रेंड मदर है, C की मा है, और E की ग्रेंड मदर है, जिसका, यानि की E का पिता B है, यानि की पिता यहाँ पर आ जागा है, यानि की यह माता है, तो B का बिवाह, E से हुआ है, तो D का बिवाह, हम लोग E से करा देते हैं, अभी यह clear नहीं है कि कौन इसमें हिमेल है, जिसकी मात C है, यानि कि जिसकी मात C है, ठीक है, तो B का D से क्या संबंद है, B का D से, ठीक है, तो B क्या है, E क्या है, B की लड़की है, ठीक है, हाँ, D का बिवाह, E से हुआ है, जिसकी मात C है, B का D से क्या संबंद है, तो B, D की कौन होगी, D का कौन होगा, यहाँ पर क्या होगा, ससूर हो जाएगा, ठीक है, झाल